आज का अपना टॉपिक है चेप्टर नमबर 2 क्लास 8th linear equation in one variable हम लोगों ने 6th 7th में पढ़ा हुआ है equations के बारे में simple equations पढ़े हैं algebraic expressions पढ़े हैं उन्हीं में से ये chapters आया linear equation in one variable equations को ही solution करना है पहले हम general terms देख लेते basic देख लेते किस टाइब से होता है हमने तीन चीजे basic पढ़िए क्या है constant मैंने पहले लिखा हुआ है constant उसके बाद operation लिखा है फिर variable लिखा है constant क्या है जिसकी value change नहीं होती है जो constant है अब constant जिसकी value change नहीं होती है उसका meaning क्या हर condition में एक value रहती है हर condition में क्या रहती है एक value जैसे कि मैंने 2 लिखा है two centimeter बोलू two kilometer बोलू two kg बोलू two liter बोलू two क्या है only two two चीजों को डर्स आता है दो अलग-अलग value को डर्स आ रहा है represent कर रहा है तो value change हुई two की नहीं two की जगह पर हम क्या लिख रहा है two ही लिख रहा है value change नहीं हो रहे two कैसा लिखाएगा two यह two लिखाए ऐसे का इसा लिखेंगा two kg हो गया two liter हो गया two centimeter हो गया two millimeter हो गया लेकिन value क्या है two ही है तो मिंस यह क्या है constant next operations plus minus multiplication division four basic operations हमने देखे जो हम apply करते है क्या करते है apply इन पर apply करते है operands पर operation और operand जो दो numbers दिये दो variable दिये उनके उपर apply करते है तो हम क्या बोलते हो उन दोनो numbers दोनो variables को operand बोलते है ठीक है अब यहाँ पर constant क्या हो गए हमारे सारे numbers one two three four minus वाले भी सारे जितने भी numbers integer rational numbers सब वो सारे किस में आ गए constant में fractions हो गए decimals हो गए जितने भी numbers है वो सब किस में आएंगे constant operation हमारे basic operations plus additions subtraction multiplication और divisions यह four हमारे basic operation जो हम लगाते है उसके बाद भी all भी होते है यह basic हमारे variable conditions के साथ क्या हो value change हो अलग conditions पर अलग value है अलग conditions पर अलग value है condition के साथ से value का क्या होना change होना क्या कहलाता है variable कहलाता है जैसे कि हमने बोला है एक cake है लेकिन हम यहां kilo नहीं बोला है cake तो बहुत सारे होते है अगर cake छोटा है तो one kg का होगा उसकी design अलग होगी बड़ा cake है तो two kg का होगा three kg का होगा और बड़ा cake लिया है हे तो सभी cake हे क्या सभी cake लेकिन अलग-अलग conditions में क्या है value change हो रही है कहीं पर उसका weight ज्यादा है कहीं पर उसकी design change है तो means यह क्या है variable है एक क्या है variable उसी type से हमने variables को क्या बोला है किस से denote करा है letters जिसे a to z small वाले भी capital वाले भी a to z यह सारे letters हमारे क्या कहलाते है variables हम उनको अलग-अलग variables denote करते है कोई सा भी variable ले सकते है हमारे उपर depend है हम कौन सी condition में कौन सा variable ले ठीक next हम पढ़ते है expression आपने terms भी पढ़िए terms क्या होती combination of this variable and constants इनका combination है terms हम ने पढ़िए binary, monomial, trinomial, polynomials यह terms हम ने पढ़िए previous classes में पढ़िए हम तो आगे जाते है expressions पे expression क्या क्यलाता है combination इन तीनों का combination इन तीनों terms का हम combination कर दे तो क्या बन जाएगा expression जैसे example for example मैंने लिख दिया 3y plus 7 यह क्या है expression constant है 3 7 दोनों constant है y क्या है एक variable है और plus sign क्या है एक operation तो means यह पूरा क्या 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 लाएगा एक expression क्या लाएगा और बहुत सारे z minus 7 6 plus z 100 minus t यह सारे क्या है expression से equation की बात करें equation में क्या है तो सिर्फ हम क्या करते है जो expression लिखा है वो किसी दूसरे expression के equal हो गया मिंस हमने उसके बीच में क्या उनसा sign लगा दिया equality का sign तो means हमारी क्या बन गई उस नए term को हमने क्या नाम दे दिया equation नाम दे दिया equation for example मैंने इस में से ले लिया 3 y plus z 3 y plus 7 क्या हो गया 0 के equal है इसकी value क्या आती है 0 आती है तो means यह क्या हो गई equation यह हमने बोल दिया 100 minus t is equal to 200 100 minus t is equal to कितना आगया 200 आगया 200 आगया 200 आगया तो means यह क्या हो गई यह equation हो गई next rules अब equation मना दी है क्या हम यह जो unknown variable है उसकी value निकाल सकते है इसको solve करके कोई method तो हमारे लिए पहले rules है क्या changes कर सकते हैं हम किस type से निकाल सकते हैं हमने condition परते हैं transpose करना एक number variable किसी को एक place से दूसरी जगल ले जाना एक side से दूसरी side हमें पता यह जो equality sign है उसकी left hand side को left hand side बोलते हैं और right वाली side को right hand side बोलते हैं अलग-अलग side है दोनों ठीक तो हम या तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं इसको ऐसा लिख दो 0 is equal to 3 by plus 7 यह भी सही है हमने सिर्प क्या करा left hand side को right side में कर दिया और right hand side को पूरा उठा के क्या हां कर दिया है जीरो कर लेट hand side में कर दिया तो कोई दिखकत नहीं यह दोनों equation क्या है same equation है अब यहाँ पर rule से देखे अगर transpose करते किसी value को एक place से दूसरी side ले जाते है दूसरी side में तो क्या rule लगेंगे क्या changes करना पढ़ेंगे पहला हमने बोला left hand side से right hand side में ले गए कौन सी side में right hand side या फिर right hand side से हम कहां ला रहे है left hand side में दोनों same condition लेगी या तो एक side से दूसरी side ले गए या दूसरी से पहली side में ला अगर कोई quantity whole quantity की बात करेंगे हम single quantity की नहीं जैसे कि कोई quantity जैसे तो इसको पूरे को उठाके ले जाएंगे तब plus minus change होगा यहा पर देखिए अगर आपका sign plus का है उस quantity का sign क्या है plus तो वो अगर दूसरी side जाएगी दूसरी तरफ जाएगी तो उसका sign minus हो जाएगा उसका sign क्या हो जाएगा minus हो जाएगा वह simple सा example देता हूँ समझ ना जाएगा आपको बोल दिया गया है कि दो कमरे है क्या कमरे है दोग इह पास में चिप्के हुए है ठीक है दो कमरे है एक में आपके पपपा और आपके पपां और आप बेट आप मतलब A for up, second वाले में मम्मी और sister बेठ है, total number of persons कितने हैं, पहले वाले में भी two है, दूसरे वाले में भी two है, तो मैंने क्या लगा दिया, equality का सेंग, दोनों क्या है, equal है, दोनों equal है न, अगर मुझे ये equality maintain रखना है, और मैं ने देखा कि मैं, आप, मैं उठके कहा चले गया, दूसरे रूम में, मैं उठके कहां गया, यहां, अगर equality maintain रखना है, यहां पपा के equal आना चीए, एक person होना चीए, इदर भी, तो मैं इस value को क्या कर दू, minus कर दू, यहां से क्या करूँगा, A को minus कर दूँगा, तो यह दोनों क्या हो गए, cancel, बचे कौन, मम्मी, और इदर कौन बचा, पपा, तो यह क्या है, one person, मतलब यह दोनों क्या है, equal, equality maintain करना मतलब दूसरी side जाके क्या करना होगा, opposite sign लगाना होगा, इदर plus था, उदर जाके क्या हो गया, minus, यहां पर, अगर इदर minus हो रहा है, इदर क्या हो रहा है, minus, तो दूसरी side जाके क्या हो जाएगा, plus, इदर क्या कर रहा है, minus, तो उदर जाके क्या हो जाएगा, plus, पहली side, अगर multiply हो रहा है, तो next, division होगा, दूसरी side, left hand side जाने के बाद, अगर division में था, तो उदर जाने के बाद किस में होगा, multiply में, means, यह interchange होता है, कौन सा, plus minus का, और multiplication और division का, अगर कोई quantity left से right में जा रही है, right से left में जा रही है, plus में है तो minus में हो जाएगी, minus में है तो plus में हो जाएगी, just an interchange, और multiplication में है तो division में है, division में है तो multiplication में हो जाएगी, यह rules है, अब हमने rules देख लिए, पूरी complete हो गए, अब हम basic questions, small से लेकर, tough तक देखेंगे किस type से कौ कौन सी condition है, इस chapter का basic formula यह ही है कि आप जितनी जादा practice करेंगे, उतनी जादा आपको नए तलीके, नए लोजिक्स डेल अप होंगे, आप ऐसा नही है कि एक बार यह rules पढ़के आप बाकी सारे equations को solve कर देंगे, क्योंकि हर जगा नई concept use होते है, तरीके अलग-अलग हो सकते ह आपका friend अलग तरीके से solve कर सकता है, इस equation को, दो तरीके से solve कर सकता हूँ, मैं इस 7 को भी इदर लाके solve कर सकता हूँ, इस 2 को भी उदर ले जाके solve कर सकता हूँ, depend करता है, जब भी आप solve करे equation को, तो एक condition बना ले, कि मुझे variable को एक particular side में लाना है, और constant को एक particular side में ले जान है left hand side में हम variable को ले जाते हैं और right hand side में constant को ले जाते हैं maximum case में minimum conditions भी आती जैसे कि यहाँ पर minimum condition यहाँ पर आपको बताई जाएगी कि इसमें क्या करेंगे उल्टा कर देंगे just इसका opposite हम क्या कर देंगे variable को उसी साइड में रहें देंगे constant को दूसरी साइड में पहुचा देंगे और वहाँ solution कर लेंगे ठीक है तो next आजाते हम equation solution पे इसकी value निकालना है ठीक हमने rules पढ़ लिए आपको एक ओर term like term के बारे में पता है मैं यह समझ रहा हूं कि आपको like terms आती है पूरी तरीके से like terms क्या होती कैसे पेचानते है बहुत simple सा एक बार और थोड़ा सा revise कर देता हूं कि आपको सिर्फ variable पेचानना है क्या पेचानना है variable अगर same variable है दूसरी term में तो means like term है a square दिया है तो a square होना चीए b square दिया तो b square ही होना चीए a square दिया है और डूसरी term में a है तो unlike term हो जाएगी यसी हो जाएगी unlike term ठीक तो यहाँ पर यहाँ पर क्या-क्या given है x-2 is equal to 7 ठीक है अगर constant minus 2 को मैं उदर ले जाओ तो मेरे पास x की value आ जाएगी ठीक है तो x को अब देखो बहुत द्यान से समझना मैं यहाँ पर यह example लिया था न मैंने a को यह जो a है न इसको दूसरे कमरे में ले गया था तो यहाँ पर कोन होगा a हड़ गया न only father होंगे फपा होंगे न only इस room में कि a भी होगा यह तो बाजू वाले room में चले गया तुमा कोन होंगे only फपा तो यहाँ पर देखो यहाँ पर भी मैंने minus 2 को उधर की तरफ ले गया तो यहाँ बचा कोन है only x यहाँ मैंने x अब यह तो हड़ गया है उसके बाद कोन आया multiplication का sign 7 अब इसको मैं इधर की तरफ लाया हूँ अहाँ लाया हूँ इस side पर लाया हूँ तो minus किस में हो जाता है plus में और यह 2 ठीक है x is equal to 7 plus 2 कितना हो गया 9 तो x की value क्या है इस वाली equation में x की value क्या है 9 यह क्या है solution है जो इस equation को satisfy करता है next वाले पर आजाते है y plus 3 is equal to 10 same condition इस plus 3 को कहा ले जाएंगे हम right hand side में plus में उदा जाएके minus में हो जाएगा उदा जाएके काई में हो जाएगा minus में minus करेंगे कितना जाएगा 7 y की value कितनी आ गई हमार पा 7 मतलब इस equation का solution क्या है y is equal to 7 इस condition में y की value क्या हो जाएगी 7 हो जाएगी next हमारा आगया 6 is equal to z plus 2 अब यहाँ पर देखो मेंने minimum condition बता ही थी कि क्या करना होगा opposite side में अब z को मत करो z कोन सी side में right hand side में तो right hand side में रिंदो constant को सारे को उठा के left hand side में लिया हूँ सारे constant को उठा के कुन सी side में left hand side में यहाँ देखो 6 minus 2 is equal to z यह क्यों लिखा क्योंकि मैं इसको यहाँ पर लिया है यहाँ लिया है plus 2 को left hand side में लिया है left hand side में लिया है तो क्या होगा minus तो 6 minus 2 is equal to z minus करूँगा कितना आएगा 4 is equal to z means z is equal to 4 यह basic representation step से generally लिखते है unique है इसलिए 4 is equal to z भी सही है लेकिन हम बता रहे है कि z की value 4 है z की value क्या है 4 यहाँ पर क्या है 4 की value z है तो थोड़ा सा read करते वक्त अजीब सा लगता है तो z की value क्या है 4 next next क्या हो गया x 6 x is equal to 12 अब यहाँ क्या हो रहा है multiply यह x है यह क्या हो रहा है multiply हमने multiply में क्या पढ़ा था दूसरी side जाने के बाद division होता है और division याद रखना whole quantity का होगा अगर यहाँ पूरी quantity होती x plus y plus z तो x plus y plus z को divide करते हम यहाँ पर only single quantity है 12 तो x यह multiply में 6 था खड़िया उदर ले गए हम तो 12 upon में क्या हो गया 6 6 की table में 6 आता है और 12 की भी आता है कितने time आता है 2 times यह 1 time और यह 2 times तो x की value कितनी 2 next 3 by 7 plus x is equal to 17 by 7 अब बच्चे बहुत गलती कि यह करते है कि यह multiply division में न उदर जाएके multiply में हो गया नहीं क्यों क्योंकि plus हो रहा है पहले पहले क्या हो रहा है plus तो पहले plus के लिए solution करो क्या करें हम इस पूरे fraction को इस पूरे fraction को कहां ले जाए right hand side में कहां ले जाए right hand side में x को रहने दे अब यह तो हड़ी है न तो इसको हटा तो plus भी हटा तो क्या बचा x is equal to 17 by 7 और इसको कहां लाए थे इस position पे plus sign है 3 by 7 के आगे क्या लिखा है plus नहीं है तो मतलब plus है उदर जाने के बाद minus में तो यह 3 by 7 अब यहां पर x is equal to 17 minus 3 upon में 7 LCM लेतर से भी होता है नीचे क्या आगया 7 17 minus 3 17 minus 3 कितना हो गया 14 upon 7 1 1 time और यह 2 time x की value कितनी 2 कितनी value आ गई x की 2 value आ गई एक बार देख लिजे पूरा अब next type के questions हमने फिर से देखे अगली type के देखते है जैसे जैसे नए questions आते जाएंगे आपका difficulty levels increase होते जाएगा difficult questions आना है start हो जाएंगे अभी हमने initial question देखे एक जगा से दूसरी जगा ले जाके solve करने वाले एक place से दूसरी जगा अब कुछ question ऐसे आएंगे वही की वही solve करना है एक ही place पर solve करना है फिर उसके बाद transposition करना है चलो पहले यह वाला questions देखते है 14y minus 8 is equal to 13 लिखा हुआ है ठीक है मैंने बोला है constant को दूसरी तरफ ले जाना है दूसरी तरफ कौन सी है left hand side में तो देखो constant को ने minus 8 14 को क्यों नहीं ले जा रहे है क्योंकि यह attach है किसके साथ variable के साथ यह individual है जा सकता है easy पढ़ेगा तो 14y minus 8 है यहड़ गया है तो क्या जाएगा equal to का sign 13 इसको कहां ले गए है यहाँ पाल ले गए minus था इदर आके plus हो गया और क्या बन गया 8 plus 8 14y is equal to दोनों को plus करा तो 21 कितना आ गया 21 अब यह 14 किस में है multiply में उदर जाने के बाद divide में 21 upon में 41 21 और 14 किस की टेवल में आते है 7 की टेवल में तो यह 3 टाइम्स और यह 2 टाइम्स अंसर कितना आ गया 3 by 2 य की वेलू कितनी 3 by 2 लिख रेते हैं य की वेलू 3 by 2 next 5t minus 3 is equal to 3t minus 5 अब यहाँ पर दो वेरियेबल है लेकिन वेरियेबल क्या है same 2 times енийडा है, variable कितने टाइम्स हारा है, 2 times लेफैरनच में भी है रैइटंच सइड में भी है, या आपको लेफ्टंच में सारे वेरियेबल the times, you can simply confess the various terms को एक तरफ करना है है और right hand side में सारे variable constant terms को एक तरफ करना है, right hand side में constant और left hand side में variable, तो देखो पहले 5T as it is minus 3 को हम इधर की तरफ लेगे, कुन सी side में है, right hand side में, right hand side में लेगे is equal to 3T minus 5, यह तो as it is, कौन आया है, minus 3 यहाँ पर आया है, यह minus था उदर जाने के बाद, plus 3, तीक है, अब देखों, य 3T, यह क्या है variable, इसको कहा ले जाना है, left hand side में, तो 5T, यह plus का था, इधर आने के बाद काई में हो जाएगा, minus में, तो minus 3T, is equal, अब बचा क्या, minus 5 plus 3, जो बच जा है उसको लिख दो, जो नहीं है, यह हड़िया न, इसको उठा के हम उदर की तरफ लेगे, तो यहाँ तो क यह like term से solution करेंगे, तो कितना जागा, 2T, is equal to, इसको solve करेंगे, कितना जागा, minus का 2, कितना आ गया, minus 2, अब यहाँ पर, T, यह दोनों multiply में, 2 multiply, T, is equal to, उदर जाएगा, तो upon में T, cancel out हुआ, 1, और यह minus 1, तो T की value क्या आ गई, minus 1, upon में 1, means minus 1, T कितना आ गया, आपके पास, minus 1, next, अब और जादा complicated, 8X plus 4, is equal to, 3 bracket में, X minus 1, plus 7, अब हमने board marks भी बढ़ा है, तो पहले क्या solve करते हैं, bracket, क्या solve करेंगे, bracket, यहाँ पर दोखो, 8X plus 4, is equal to, 3 का क्या करेंगे अंदर, multiply, दोनों ही terms में, तो 3 multiply X, 3X, 3 multiply minus 1, means minus 3, plus 7, यहाँ पर, 8X plus 4, 8X plus 4, is equal to, 3X, यहाँ पर क्या करेंगे, subtraction, कितना आ जाएगा, plus 4, कितनी value आ गई, plus 4, यहाँ पर देखो, अब पहले वाले question जैसा हो गया यह, 2 times variable आ रहा है, और क्या आ रहा है, constant आ रहा है, ठीक, तो variable को एक तरफ लियाओ, और constant को एक तरफ कर दो, तो देखो, 8X, क्या गया, 8X, 3X को कहा लिया है हम, left hand side में, तो क्या हो जाएगा, minus 3X, value क्या जाएगी, minus 3X, 4 को कहा लिया है, right hand side में, तो क्या हो जाएगा, 3X चले गया है, बच्चा क्या है, यह 4, यह 4, as it is, यह plus का था इदर आगने के बाद, minus का, क्या हो गया, minus का, तो यहाँ पर minus करने पर क्या आगयी, 5X, यहाँ minus करने पर क्या आगया, 0, मिनस करने पर क्या आगया, 0, अब यहाँ पर, यह multiply हो रहा है, 5 multiply X, is equal to, इधर जाने प 0 by 5 क्या होता है, 0 होता है, 1st chapter में पढ़ा है, roll of 0, 0 को किसी भी number से divide करो, we get 0, तो x की value कितनी आ गई, 0, next, x is equal to 4 by 5 bracket में x plus 10, अब यहाँ नया concept, यह multiply हो रहा है whole quantity, यह पूरा whole quantity है, तो आप क्या का सकते हो, इसको direct transpose भी कर सकते हो, लेकिन पहले वाले question में हमारे पास क्या था, addition था, तो हम उसको direct transpose नहीं कर सकते थे, 3 को direct इदर पहुचा नहीं सकते थे, left hand side में, क्योंकि गलत हो जाता, यहाँ पर कर सकते है, हम क्या करेंगे, 5 किस में, division में, उदर की तरफ जाएंगे तो multiplication में, यह क्या हो गया, 5x is equal to 4 bracket में x plus 10, यह value आ गई, 4 का क्या कर दीजे अंदर, multiply कर दीजे, तो 5x is equal to 4x plus 4 multiply 10 कितना हो गया, 40 हो गया, है, यहाँ पर 4x, sorry 5x, 4x को कहां लाएंगे, left hand side में, तो क्या हो जाएगा, minus 4x is equal to 40, क्या आ गया, 40, minus करा तो कितना आ गया, x is equal to 40, तो x की value कितनी आ गई आपके पास, 40, x की value कितनी आ गई आपके पास, 40 आ गई है, हमारा next question है, x minus 5 upon me 3, is equal to x minus 3 upon me 5, यहाँ पर आपको first cross multiplication करना होगा, यहाँ पर ध्यान रखना है, यह पूरी एक quantity है, उपर की तरब क्या है, एक quantity, और याद नहीं रहे तो bracket put करना जादा suitable रहता है, तो bracket put कर दो, क्योंकि पूरे bracket में multiply होगा, अब दोखो 5 का multiply कहा होगा, यहाँ पर, क्योंकि 5 कहा है, division में, इधर आने के बाद multiply में, 3 कहाँ पर है, division में, right hand side जाने के बाद multiply में, इसे बोलते है cross multiply, यह हमने क्या कर दिया, cross multiply, तो 5 उपर आगया, 5 bracket के अंदर, x minus 5, is equal to 3 का multiply कर आगया, तो 3 bracket में, x minus 3, यह बेल होगा, अब multiply अंदर करना है, bracket के अंदर, दोनों ही टम में करना है, तो 5 multiply x, 5x, minus 25, 5, 5 जा 25, is equal to 3 का multiply अंदर करना है, bracket में, 3 multiply x, 3x, minus sign, 3 multiply 3, 3, 3 जा 9, अब यहाँ पर, देखिए, variable terms दो है, एक left hand side में, एक right hand side में, तो हमें सारी variable terms को left hand side में लाना है, जितने constant है, उनको कहाँ ले जाना है, right hand side में, तो देखो, 3x को कहाँ लाएंगे, left hand side में, तो 5x, यह कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर, plus में, इधर आने के बाद, minus में, यहाँ पर, minus 25 है, उधर जाने के बाद, यह position यहाँ पर, तो देखो, equality का sign, minus 9, और value कहाँ जाएगी, plus 25, value कहाँ जाएगी, plus 25, यहाँ पर minus करा, कितना आ गया, 2x, यहाँ पर minus करूंगा, तो कितना जाएगा, 16, कितना आ गया, 16, अब यहाँ पर, यह multiply में, 2 multiply x, हमें x की value निकालना है, तो 2 को कहाँ ले जाएगे, right hand side में, तो 2 multiply में, right hand side जाने के बाद, division में, तो x is equal to, 16 upon में, 2, यह one time और यह, 8 time, तो x की value कितनी मिल गई हमें, 8, x की value कितनी आ गई, 8, next question है हमारा, m minus, m minus 1 upon में, 2, is equal to, 1 minus, m minus 2 upon में, 3, यह तो आप क्या करें, इस पूरे bracket को उठा के, इस पूरी term को उठा के, कहाँ ले आए, left hand side में, क्योंकि, m वाली terms, तीनो ही terms में है, m जो later है, जो term है, वो तीनो ही उसमें है, तो एक साथ solo हो जाएगी, तो हम उसको, ले आते है, m minus, m minus 1 upon में, 2, अब देखो, यह तो पूरी term exit है, यह पूरी term हा रहे है, इसके साथ क्या है, minus sign, इधर आने पर क्या हो जाएगा, plus, तो plus, m minus 2 upon में 3, is equal to 1, यह 1 है ना, is it is, 1 कहा आगया, right hand side, next, हमने LCM लिया, क्या लिया, LCM, यहाँ पर नीचे क्या है, 1, 1, 2, 3, LCM कितना, 6, तो पूरे bracket के नीचे क्या आगया, 6, 6 को 1 से divide करा, 6, 6 का multiply, m में करा, यहाँ क्या आगया, 6M, यह पहला solve, second के लिए, 6 को 2 से divide करा, 3, 3 का multiply, इस पूरे bracket में करना है, ध्यान क्या रखना है, यह minus sign, यह minus sign को पहले put करो, 3 का multiply करो, तो multiply 3, और किस में, m minus 1 में, पूरे bracket में, 6 को 3 से divide करा, उससे पहले हम plus sign लगा देते, यह plus sign बीच में न, यह plus sign हमने लगा दे, 3 को 6, 6 को 3 से divide करा, कितना आ गया, 2, 2 का multiply करना है, उपर वाले bracket में, m minus 2, तो bracket में, m minus 2, is equal to क्या है, 1, अब इसको solve करना है, तो देखिए, 6m, minus 3 का अंदर multiply करना है, ध्यान रखना, minus sign important है, एक गलती आपका पूरा answer गलत कर सकती है, minus 3 का multiply कर रहे हैं, तो m में करेंगे, तो कितना minus 3m, minus minus plus, minus 1 में करेंगे, तो क्या होगा, minus minus plus, 3 multiply 1 कितना हो गया, 3, next, यह bracket पूरा solve, next, plus 2 का multiply करना, तो plus 2 में ज़्यादा दिक्त नहीं है, as it is होता है, 2 multiply m, 2m, फिर multiply करेंगे, तो हमारे पास कितना आजाएगा, minus 4, plus minus, minus, 2 multiply to 4, और upon में क्या value है, 6 is equal to 1, 6 division में पूरे के, तो उदर जाने के बाद क्या खर देंगे, multiply कर देंगे, तो यहाँ क्या होता हैगा, देखिए, m की terms देखिए, कितनी है, 3 terms, तो 7 में लिख दीजे, 6m minus 3m, plus 2m, plus 3 minus 4, यह plus 3 को में यहाँ लेगे, और is equal to 1 multiply 6, 6 division में था, उदर जाने के बाद, multiplication में आ गया, अब यहाँ पर, 6 में से 3 गए तो कितने बचे, 3m, फिर plus 2, 3 में 2 plus कर दिये, तो कितना आ गया, 5m, यहाँ पर, 3 minus 4, means minus 1, is equal to 6, कितना आ गया, 6, minus 1 है, 6 plus 1, कहां ले जाएंगे, right hand side में, उदर जाने के बाद, plus में हो जाएगा, 5m is equal to 7, 5 multiply m, उदर जाने के बाद, division में, हमारा answer क्या आ गया, 7 by 5, m की value क्या आ गई, 7 by 5, next, यहाँ पर, point में है, डरना नहीं है, point में है, value simple, multiply करना है, जादा attention नहीं लेना है, point में value है तो, 0.25 bracket में 4f, minus 3 is equal to 0.05 bracket में 10f, minus 9, value है, अब यहाँ पर multiply, आप direct bracket को solve करें, कैसे करेंगे, हमने बोला, 0.25 का multiply, 4f ना करना है, तो constant का multiply, constant से होगा, तो आप किसको याद रगे, 25 का multiply, 25 फोर जा, 100, तो मैंने यहां 100 लिग दिया, point किस से पहले, 2 digit पहले है, तो मैंने यहां 2 digit काउंट करी, 1, 2, और यह point लगा दिया, तो value कितनी आ गई, 1, बना गई, यहां क्या हो गया, 1f, अब यहां multiply करा, 25 फोर जा, 75, 75 मैंने यहां लिग दिया, यह minus sign लगा दिया, 75, ठीक, point कहां लगाना है, 2 digit से पहले, 1, 2, और यह point आ गया, और यह क्या हो गया, 0.75, यह सौल इदर की तरफ, अब यहां पर, यहां पर क्या आ जाएगा, multiply करांदर, तो, 0.05, 5 multiply 10 करा, कितना 50, 5 multiply 10, 50, point कहां लगाना, 2 digit से पहले, तो यह point लगा दिया, 0.5, f, minus 590, 45, point, 2 digit से पहले, 1, 2, यह point और यह, यहां तक के लिए है, next, अब यहां पर देखो, variable f है, f की quantity कितनी है, terms कितनी है, 2, इनको एक तरफ लियाओ, constant को दूसरी तरफ ले जाओ, तो देखो, 1f मतलब f, 1f मतलब f, 1 का multiply करेंगे, we get same number, यहां पर, यह वाली term, कहां आजाएगी, इस place पह, plus में है, इदर आने के बाद, minus में, 0.5f, अब यह, next, बची वी term क्या है, minus 0.45, और, यह वाली term, इसको कहां ले गए हम, right hand side में ले गए, तो क्या हो जाएगा, minus में थी, plus 0.75, plus 0.75, अब यहां पर, minus करूँगा, तो कितना आजाएगा, 0.5f, कितना आजाएगा, 0.f, यहां पर, यहां पर कितना आजाएगा, minus होगा, sin plus का आएगा, कितनी value आजाएगी, 75 मतलब, 0.30, यहां पर, f is equal to, 0 नहीं भी लगाएगे, it's okay, 0.3 upon में, 0.5, यह कैसे आया, यह multiply में, 0.5 multiply f, is equal to 0.3, तो यह multiply में, उदर जाने के बार, divide में, points से points क्या हो जाते है, cancel out, value कितनी आजए, 3 by 5, value कितनी आगई, 3 by 5, 3 by 5 को divide करूँगा, कितना आजाएगा, 0.6, f की value कितनी आगई, हमारे पास, 0.6 आगई, f की value कितनी आगई, आपके पास, 0.6 आगई, next question है हमारे, z by z plus 15 is equal to 4 by 9, अब यहाँ पर, हमने अभी देखा है, कि इस type के questions में, हम क्या करते हैं, cross multiply करते हैं, तो यहाँ पर भी पहले हम क्या करेंगे, cross multiply, अब यहाँ पर pattern थोड़ा change हो गया, हमने नीचे दोनों तरफ number देखे थे, लेकिन यहाँ पर एक तरफ क्या है, bracket है, यह bracket है हमारा, z plus 15, और दूसरी तरफ number है, cross multiply कर रहे हैं, तो देखे, 9 का multiply, z में हुआ, तो 9z is equal to, 4 का multiply, bracket z plus 15 में हुआ, यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है, अब 4 का अंदर multiply करा, 9 multiply z, 4 multiply z, 4 z plus, 4 multiply 15, 60, 15 forza, 60, यहाँ पर 9z, यह 4z, right hand side जाने पर, left hand side जाने पर, minus 4z, plus 16, as it is, minus करा तो कितना आगया, 5z, is equal to कितना हो गया, 60, multiply में उदर जाने के बाद, division में, यह upon में कितना आगया, 5, cancel out करा तो कितना आगया, 12, तो z की value कितनी आ गई आपके पास, 12, जिस type से, 12, 5z क्या होता है, 60, उसी type से, 5, 12z भी क्या होगा, 60 होगा, आपने committed property पढ़ी है, 12 multiply 5, we get 60, 12 is equal to 60, तो 12, 5z कितना है, 60, तो 5, 12z भी कितना होना चाहिए, 60 होना चाहिए, next question हमारा, 7y plus 4, अपन में, y plus 2, is equal to minus 4, अपन में 3, वही same rule, हमें क्या करना है, cross multiply करना, क्या करना है, cross multiply, तो वही same हमने करा, 3 का multiply करा, तो 3 bracket में, 7y plus 4, is equal to minus 4, multiply, y plus 2, minus sign का ध्यान रखना है, इसलिए, bracket लगाया है में, अंदर multiply करा, 3 multiply 7, 21y, 3 multiply 4, कितना हो गया, 12, is equal to, minus 4 का, मतलब, minus 4y, 4 multiply 2, minus 8, कितना आ गया, minus 8, यहाँ पर, अब variable को कहां लगाना है, left hand side में, constant को कहां ले जाना है, right hand side में, यहाँ पर, 21y, minus 4y, left hand side में आएगा तो, plus का 4y, इस place से कहां पर आ गया, 12 की place, 12 को हम उठा के कहां रखेंगे, minus 8 की place पर, ठीक, plus 12 बज़ था, उदर जाने के बाद, minus 12, 21 plus 24, कितना हो गया, 25y, 21 plus 4, कितना हो गया, 25y, यहाँ पर, minus minus plus करेंगे, sin minus का आगा, 8 plus 12 कितना हो गया, 20, 25, y is equal to 20, अब 25 multiply में, उदर जाने के बाद, divide में, तो upon में कितना आगया, 25, 20 और 25 किस की टेबल में, 5 की, यहाँ क्या हो जाएगा, 5, और उपर क्या जाएगा, 4, तो y की value कितनी आगया, minus 4 upon में, 5, यह क्या हो गया हमारा, topic complete, इसी type के आपको, बहुत सारे questions अप्लाई करना है, इसमें अभी words problem नहीं ली गई है, नहीं तो, बहुत ज़्यादा lengthy हो जाता है, इसलिए आप सिर्फ इन equations की practice करें, जितना ज़्यादा practice हो सके, थैंक यू